हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी काफ़ी अच्छे होंगे। एंड जिसका आपको इंतज़ार था, काफ़ी स्टूडेंट्स ने क्वेरी भी की थी कि कब से जो है आपके जो फॉर्म है टेट के वो भरे जाने हैं। तो आज से जो है प्रोसेस शुरू हो गई है, तो इसीलिए हम आपको मेन होम पेज के ऊपर ही लेकर आए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे आप एच पी बोस सर्च करेंगे तो TET June two thousand two two करके आपके पास यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, पूरी इंस्ट्रक्शन एक बार पढ़ लीजिएगा, क्योंकि गलती मत कीजिएगा, बाद में आपको वन थाउजेंड रुपीज़ भरने पड़ेंगे एक्स्ट्रा अगर आपसे बाई चांस कोई मिस्टेक होती है, वो भी बाद में होता है जब आपका क्लियर होके आ जाता है, ठीक है। तो for T G T arts, medical, non medical, Shastri, L T, J B T, Punjabi and Urdu, इन सभी के लिए जो है आपके पास ये टेस्ट जो है कंडक्ट किया जा रहा है। एंड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता ही है, आपकी बेसिकली ग्रेजुएशन होनी चाहिए, प्लस बी एड जो है आपकी कंप्लीट होनी चाहिए। आज से जो फॉर्म भरे जाएंगे एंड जनरल के लिए वही फीस है एट हंड्रेड, अदर कास्ट के लिए फाइव हंड्रेड आपके पास है। एंड uh, इस मंथ के एंड तक यानी नेक्स्ट मंथ के वन तक आपके पास इसको भरने का ऑप्शन है। लेट फीस के साथ करेंगे तो फोर तक आपके पास ऑप्शन है और तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, यानी ग्यारह सौ या आठ सौ रुपये आपको भरने पड़ेंगे, ठीक है। इसके बाद अगर जैसे आपने फॉर्म भर दिया है, कोई गलती हो गई है तो बाद में आपको यहाँ पे करेक्शन का कोई भी अभी ऑप्शन हमारे पास प्रेजेंट नहीं है, ठीक है। लेकिन आफ्टर सबमिशन करेक्शन का ऑप्शन दिया जाता है। ओके, ये रहा आपके पास, यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्री डे, यानी जब आपका लेट फीस के साथ फॉर्म भरे जाएंगे तो आफ्टर दिस पाँच से सात तक आपको करेक्शन का ऑप्शन भी मिल जाएगा। यानी अगर आपसे कोई गलती में गलती हो गई है तो फिर आप अपनी जो मिस्टेक है उसको ठीक कर सकते हैं, ठीक है। खुद आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, आपको जस्ट एग्री करना है। और अगर आपके रजिस्ट्रेशन यानी फर्स्टली आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करनी है, अगर आपकी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे साइन इन करना है। साइन इन करके आप मेन पेज के ऊपर चले जाएंगे एंड जो भी आपने पीछे रजिस्ट्रेशन की होगी वहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ डालिए जो कि एज ए पासवर्ड वर्क करता है। एंड आपके पास आपको कैप्चा यहाँ पे फिल करना और लॉगिन करेंगे। इसमें फ़ोटो ऐड होगा आपका, क्योंकि बाकी डिटेल्स आप पहले ही डाल चुके होते हैं, ठीक है। कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होता इसमें, सिर्फ आपका एक फ़ोटो और एक साइन जो है वो यहाँ पे स्कैन होके वो भी आ, आ, दस से बीस एम बी के बीच में आपका फ़ोटो होना चाहिए और साइन आपके पास दस एम बी से कम होने चाहिए, यानी इसी के अराउंड आपके पास क्राइटेरिया ये सारा रहता है, ठीक है। अच्छे से तैयारी कीजिए, अभी आपके पास टू मंथ हैं और I hope कि आप सभी का टेस्ट जो है इस टाइम क्लियर हो जाएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and all the best.